जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HB W versus MR W के बीच जो मुकाबला होने वाला है डब्ल्यू बी बी एल का उसकी। तो आइए देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट पिक्स है, कौन कौन से हमारे प्लेयर अच्छे रहेंगे हमारे लिए, क्या प्लेयर का Stats है, क्या डेटा है, सारा कुछ देखेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों को टाइमली नोटिफिकेशंस मिलता रहे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगी, कुछ इंपॉर्टेंट जीएल रोटेशन और most important final pitch report, ये सब कुछ मिलेगा कहाँ, हमारे Telegram चैनल पर। इसलिए आपको हमारे Telegram चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिंड कमेंट है यानी फर्स्ट कमेंट, उस पर Telegram का लिंक मिलेगा, उसे क्लिक कीजिए, चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिखाई देगा और डिस्क्रिप्शन कुछ लोग को दिखाई कहाँ देगा ये ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे जो मोर दिखाई दे रहा है, मतलब जहाँ पे व्यूज़ दिखाई देता है ना, वहाँ पे एक मोर दिखाई देगा कुछ लोगों को, और कुछ लोगों को ये जो लाइक वाला बटन है उसके नीचे डिस्क्रिप्शन दिखाई देगा। तो दोनों जगह दिखाई दे सकता है। वहाँ पे आपको Telegram का लिंक दिखाई देगा, फर्स्ट लिंक ही होगा, उसी को क्लिक करेंगे, डायरेक्ट Telegram चैनल से ज्वाइन हो जाएंगे। नहीं तो Telegram ऐप पे जाइएगा, अपने ऐप मोबाइल में खोलिएगा और at the rate CricInformer किसी को मैसेज भेज दीजिएगा। ये जो ऊपर लिखा हुआ है ना at the rate CricInformer, ये ऊपर जो लिखा हुआ है उसको किसी को मैसेज भेज दीजिएगा और आराम से फिर यूजर ज्वाइन कर, मतलब आप ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि मैसेज जब भेजेंगे तो पूरा चैनल का लिंक खुल के आ जाएगा। तो ये सब बेस्ट मेथड है Telegram ज्वाइन करने का। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Pitch Report की। तो एक बात बता दूं, अगेन डब्ल्यू बी बी एल में मोस्ट ऑफ द मैचेज में देखिए थोड़ा सा लक का खेल हो चुका है। क्यों? क्योंकि बारह तेरह ही अच्छे प्लेयर होते हैं और जो बारहवें तेरहवें वाले जिसमें थोड़ा सा डाउट होगा, दस प्लेयर तो ऑलमोस्ट कॉमन हो जाते हैं और ग्यारह बारह तेरह में जो थोड़ा सा डाउट होता है ना वो बेसिकली फिर रिस्की इसलिए हो जाता है क्योंकि वो दो तीन प्लेयर सेम लेवल के होते हैं, तो वहाँ पर थोड़ा सा लक पे चला जाता है या तो सी वी सी का डिफरेंस रहता है। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ डब्ल्यू बी बी एल में स्मॉल लीग खेलने से अपने आप को रोकिए, जी एल खेलिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो देख लेते हैं हमारे लिए जीएल में कौन डिफरेंशियल हो सकते हैं, क्या कैप्टन का रोटेशन कर सकते हैं, क्योंकि बेसिकली एक प्लेयर का रोटेशन और सीवीसी के रोटेशन पे जीएल यहाँ पे आती है। तो Pitch Report की बात करें, मैच होने वाला बेलेराइव ओवल होबार्ट में, और ये पिच अगर हम आमतौर पे देखें ना तो बल्लेबाजों को एक्स्ट्रा एडवांटेज देता है। और डब्ल्यू बी बी एल में अगर आप देखेंगे, सॉरी बी बी एल में तो एक सौ साठ से एक सौ अस्सी के पास, एक सौ अस्सी के बीच में स्कोरिंग देखने को मिलता है। लेकिन इस डब्ल्यू बी बी एल ये पिच उतना ज़्यादा बल्लेबाजों को एडवांटेज दे नहीं रहा है, बैलेंस बोल सकते हैं, पिच थोड़ा टू पेस रहा है और बहुत ज़्यादा बैटिंग यहाँ पे इजी नहीं रहा है, ये ध्यान देना है। और अभी तक डेढ़ सौ के ऊपर एक भी स्कोर देखने को नहीं मिला है। लास्ट के कुछ मैचेस देखें तो होबार्ट ने एक सौ उनतालीस किया था, सिडनी सिक्सर्स 140 बना के आ, मतलब जीत गई और वो भी लास्ट बॉल पे, पेस को आठ स्पिन को छः विकेट मिला था। फिर होबार्ट ने 120 किया था, ब्रिस्बेन हीट 124 आ, पे चार बना के जीत गई, वो भी अट्ठारहवें ओवर में। और मेलबर्न स्टार्स ने 142 किया था, होबार्ट बीसवें ओवर में जीती। तो इससे दिखाई दे रहा है कि इस बार अभी जो पिच है ना उतना कुछ खास बल्लेबाजों को एडवांटेज नहीं दे पा रहा है, लगभग बैलेंस रहा है, सबको कुछ ना कुछ एडवांटेज मिला है, स्पिनर्स को थोड़ा बहुत टर्न देखने को मिला है, ये ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड की। तो होबार्ट ने ग्यारह जीते हैं, मेलबर्न रेनेगेड्स ने छह जीते हैं और ऑन द पेपर भी स्थिति यही कह रही है कि होबार्ट थोड़ा सा फेवरेट है। लास्ट मैच में भी होबार्ट ने ही जीत हासिल किया था। बात करते हैं होबार्ट की टीम के preview की, तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छा नहीं बोलेंगे, लेकिन स्टिल लास्ट के दो मैच जीतने के बाद ये लोग पांच मुकाबले जीत चुके हैं ग्यारह में, और अगर दोनों जीत जाते हैं और कुछ परिस्थितियां इनके अनुकूल चली गई, मतलब एक दो मैचेस जो और बचे इनके हिसाब से चले गए, तो ये अभी नंबर चार पे फिनिश कर सकते हैं, मतलब अभी भी ये दौड़ में बने हुए हैं सेमीफाइनल के। तो ये ध्यान दीजिएगा, सेमीफाइनल भी एक तरीके से नहीं बोलेंगे क्योंकि जो नंबर वन पे रहेगी वो डायरेक्ट फाइनल में पहुंच जाएगी। और बात कर लेते हैं प्रोबेबल इलेवन की इनके टीम में, तो मुझे नहीं लगता कुछ खास चेंज होने वाला है, सेम playing11 के साथ ये टीम जाएगी। कभी कभी ये ब्रायनी स्मिथ को ऊपर भेज देते हैं, लेकिन एक मैच में भेजा था तो एक्सपेरिमेंट थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, तो विलानी ही मोस्ट प्रॉब्ली ओपन करते हुए नजर आएंगे। इनके मेन बल्लेबाजों में है लीजे ली, एलियास विलानी, कैरी और ग्राहम। और उसके अलावा मोस्ट ऑफ द ओवर की बात करें तो सबने में स्माइल, स्ट्रैनो, कैरी, ग्राहम, ये चार मोस्ट ऑफ द टाइम पूरे ओवर करेंगे। पांचवें बॉलिंग ऑप्शन में इनके पास हो जाती हैं मैसी गिब्सन, एमी स्मिथ, और इन दोनों में ओवर डिवाइड होगा। एमी स्मिथ का मैंने आपको बताया भी था कि तीन विकेट एक मैच में भले ले लिया, लेकिन हमेशा ये एक आध विकेट मतलब एक आध ओवर ही कई बार मिलता है, तो ये केस इनके साथ हमेशा रहेगा। तो मैसी गिब्सन, एमी स्मिथ में मोस्टली मैसी गिब्सन ज़्यादा ओवर करती हैं। बाई चांस एमी स्मिथ को कभी कभार कैप्टन ज़्यादा दे दें या शुरुआत में उन्होंने अच्छी गेंदबाजी कर दिया तो हो जाए ज़्यादा मतलब ओवर, नहीं तो उतना ओवर उनको मिलता नहीं है। डेथ इनका श्योर नहीं रहा है, सबको यूज किया इन्होंने, ग्राहम, कैरी, स्ट्रैनो, स्माइल, मतलब चारों जो मेन बॉलर है ना वो अभी तक बॉलिंग कर चुके हैं डेथ में। ज़्यादा चांसेस ग्राहम के हैं कि वो कंफर्म करेंगे, बाकी उसमें प्लेयर रोटेट होंगे। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आती हैं लीजे ली, बहुत ही तगड़ी हिटर, हालांकि उस लेवल का फॉर्म दिखा नहीं पाई है, लेकिन जब जब बैटिंग ट्रैक मिला है ना तब बहुत ही बढ़िया किया है। वेन्यू पे थोड़ा एवरेज खराब रहा है, रीजन ये विकेट अभी तक बहुत अच्छा खेला नहीं है, तो शायद उतना बड़ा स्कोर ना करें, लेकिन कीपिंग बैकअप रहेगा और कीपर कैटेगरी में सबसे सेफ यही है, तो इन्हीं के साथ जाइए। कैप्टन बनाना बहुत ही रिस्की रहेगा जीएल में। आगे बढ़ते हैं, फिर आती हैं इलियास विलानी, टीम की मोस्ट इनफॉर्म बल्लेबाज, 42 के आसपास एवरेज रहा है इस सीजन 11 मुकाबलों में, दो रन बना चुके हैं, हेड टू हेड भी तगड़ा है, वेन्यू पे भी अच्छा परफॉर्मेंस है, मस्ट हैव पिक रहेंगे जिस हिसाब से इनका परफॉर्मेंस रहता है। ब्रॉयनी स्मिथ पता नहीं क्या हो गया, डब्ल्यू एस एल बहुत अच्छा गया था लेकिन उसके बाद से कुछ खास नहीं कर पा रही हैं, जिस हिसाब से स्ट्रगल कर रही हैं छोड़ सकते हैं क्योंकि अब बॉलिंग भी टीम इनको नहीं दे रही है। आगे बढ़ते हैं, निकोला कैरी टैलेंटेड ऑलराउंडर हैं और जैसे जैसे मैचेज ये खेलती जा रही हैं फॉर्म इनका वापस आता जा रहा है। फॉर्म भी हम नहीं बोलेंगे कि खराब था, रीजन इंजरी के बाद काफ़ी दिनों बाद आई थी, लेकिन जैसे जैसे खेलते गई अब देखिए विकेट भी मिलने लगा है, रन भी बना रही हैं। लास्ट के तीन मैचों में सत्ताईस, अड़तीस, पच्चीस, तीन अच्छा स्कोर प्लस टोटल छः विकेट भी लिया है लास्ट के तीन मैचों में, तो बहुत ही फॉर्म में आ चुके हैं। मस्ट हैव पिक, कैप्टनसी की भी एक अच्छी ऑप्शन रहेंगी, आप चाहें तो कैप्टन बनाने का रिस्क ले सकते हैं। फिर आती है हीथर ग्राहम जो कि विकेट टेकिंग नेचर की गेंदबाज है, लास्ट के तीन मुकाबलों में सात विकेट ले चुकी हैं, प्लस आपको बल्ले से भी ये बैकअप देती हुई नजर आएंगी। तो ओवरऑल ये भी एक अच्छी कैप्टनसी ऑप्शन होती है। इवन जीएल में आपको मतलब कि सॉरी जीएल में नहीं, डेथ में आपको अच्छा खासा विकेट भी दे देती हैं ये, स्लोअर वंस पे अच्छा कंट्रोल है इनका, ये ध्यान दीजिएगा। ओवरऑल मस्ट हैव पिक, आप आराम से कैप्टनसी ऑप्शन में रख सकते हैं। नॉमी स्टेलनबर्ग ठीक ठाक फॉर्म है लेकिन बहुत ज़्यादा बैटिंग मिलता नहीं है, इसलिए बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। रज जॉन्स्टन थोड़ा सा हिट और मिस टाइप वाली बल्लेबाज, आराम से छोड़ सकते हैं। फिर आती हैं मोली स्ट्रैनो जो कि बहुत ही ज़बरदस्त बॉलिंग ऑलराउंडर एक तरीके से बोल सकते हैं क्योंकि बैटिंग बैकअप भी दे जाती हैं और गेंदबाजी इनकी काफ़ी अच्छी रहती है, लाइन लेंथ खासकर stump to stump line length रहता है। ऑफ ब्रेक गेंदबाज है, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहाँ पे एडिटर ने मीडियम पेसर लिख दिया है तो उसको ध्यान दीजिएगा। ऑफ ब्रेक गेंदबाज हैं और टैलेंटेड ऑलराउंडर हैं, डेथ में भी बॉलिंग कर जाती हैं और मोस्टली एक या दो विकेट इनको मिलता है। हालांकि बीच में उतना ज़्यादा विकेट मिला नहीं लेकिन ये मोस्टली दो विकेट के आसपास लेके जाती हैं। अच्छी पिक रहेंगी, जरूर कवर कीजिए। हेड टू हेड भी ठीक ठाक है, वेन्यू पर परफॉर्मेंस और भी लाजवाब है। फिर आती है एमी स्मिथ, कभी कभी इनको ओवर काफ़ी कम मिलते हैं, एक एक ओवर का भी स्पेल हो जाता है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना कि इस वेन्यू पे अगर आप देखेंगे तो इनको बॉलिंग ज़्यादा मिला है, पाँच मुकाबलों में थर्टीन पॉइंट फोर ओवर मिला है, मतलब इस वेन्यू पे जो थोड़ा बहुत टर्न मिला है उसका एडवांटेज लेने के लिए इनके ओवर बढ़े हैं। तो हो सकता है पेसर्स में किसी के कुछ ओवर एक एक ओवर कट के इनको फिर से दो तीन ओवर मिल जाए, लेकिन आ, मतलब हमेशा ऐसा नहीं रहता, तो इसीलिए बहुत अच्छे पिक नहीं रहेंगे और इनके साथ हमेशा रिस्क रहेगा कि हो सकता है पूरे ओवर ना मिले। फिर आती है मैसी गिब्सन जो कि काफ़ी टैलेंटेड गेंदबाज मानी जाती हैं और शुरुआत में इनको थोड़ा सा मतलब एक दो मैचेज में थोड़ा ओवर कम हुआ, लेकिन अब टीम अच्छा खासा ओवर दे रही है, टैलेंटेड गेंदबाज हैं, बस वही है कि विकेट उतना ज़्यादा इनको नहीं मिल पाता, इसीलिए बहुत अच्छे पिक नहीं रहेंगी। लेकिन जीएल में रोटेशन में आप इनको ट्राई कर सकते हैं, जैसे ब्यूमोंट उस, उस लेवल का फॉर्म नहीं दिखा पाई हैं तो उनके जगह आप चाहें तो इनको रोटेशन में रख सकते हैं। फिर आती है शबनम इस्माइल, एक और बेहतरीन गेंदबाज जो कि शायद बहुत ही इकोनॉमिकल भी रही हैं इस वर्ल्ड कप में, सॉरी इस डब्ल्यू बी बी एल में, लेकिन अगेन टैलेंट के हिसाब से कई बार विकेट उतना नहीं मिल पाता क्योंकि टीमें इन्हें अटैक करना पसंद नहीं करती हैं और वही हुआ है, ज़्यादा विकेट इनको नहीं मिला है, बारह मुकाबलों में दस ही विकेट ले पाई हैं, लेकिन आपको बहुत अच्छे गेंदबाज दिखाई नहीं देंगे, तो इनको आप कवर कीजिए क्योंकि अच्छी गेंदबाज हैं और कभी भी अगर टीम इनको हिट करने गई ना तो विकेट लेके जाएंगी। पेस इनके पास ज़बरदस्त है, एक 30 के आसपास पहुंच जाती हैं और उसके अलावा मूवमेंट भी हासिल करती हैं और बहुत ही शानदार गेंदबाज हैं यार, वर्ल्ड की सबसे बेस्ट पेस बॉलर्स में से एक है। बस थोड़ा सा टीमें अटैक इनको नहीं कर रही हैं, नीचे मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलेगा कोई। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मेलबर्न रेनेगेड्स वीमेन टीम के preview की। तो काफ़ी खराब टूर्नामेंट रहा है इनके लिए, बाहर हैं ऑलरेडी, दो मुकाबले जीती हैं बारह मैचेज में और थोड़ा निराशा हाथ लगती है क्योंकि टीम की कैप्ट सॉरी टीम में कौन है, इंडियन टीम की कैप्टन हरमनप्रीत कौर। तो थोड़ा हम लोग के लिए निराशा वाली बात है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इंडिया वाला मैच ये नहीं है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं प्रोबेबल इलेवन की एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में। तो ये स्क्रीन पे है, नंबर चार पे अब हाइले मैथ्यूज आने लगी है, नंबर पाँच पे मोस्ट प्रॉब्ली वेयरहम आएंगी, लेकिन जेस डफिन भी आ सकती हैं, ये ध्यान देना है। मोस्ट ऑफ द ओवर की बात करें, सारा क्वाइटे, हाइले मैथ्यूज और उसके अलावा वेयरहम, ये तीन लगभग कंफर्म में पूरे करेंगी। तो बारह ओवर इधर हो जाते हैं, फिर प्रेस्टवीज, केनेडी और हरमनप्रीत कौर, इन तीनों में ओवर्स डिवाइड होंगे, जो बचे आठ रहेंगे। अगर बात करें हम डेथ की तो सारा क्वाइटे और मैथ्यूज ने मोस्टली डेथ किया है, लेकिन कभी कभी वेयरहम भी कर सकती हैं। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आती हैं टैमी ब्यूमोंट। थोड़ा सा ये टूर्नामेंट उतना अच्छा इस सीजन नहीं गया इनके लिए, लेकिन आप इनसे पच्चीस तीस की उम्मीद कभी भी कर सकते हैं। अच्छी बल्लेबाज हैं, टेक्निकल हैं, आपको जरूर कवर करना चाहिए, भले ही फॉर्म खराब है, हेड टू हेड भी खराब है, लेकिन बहुत ही अच्छी बल्लेबाज है। एमा डे बोरो कुछ खास उतनी बल्लेबाज नहीं है, लेकिन इधर कंसिस्टेंटली इन्होंने आ, मतलब अगर आप स्कोर देखे होंगे तो कंसिस्टेंटली इन्होंने बीस पच्चीस किया हुआ है। तो आप जीएल में एक आध रोटेशन में चाहें तो ट्राई कर सकते हैं इनको, लेकिन बहुत अच्छी पिक नहीं रहेंगी। हरमनप्रीत कौर अच्छा टूर्नामेंट गया है, बत्तीस के एवरेज से रन बनाए हैं, लेकिन स्ट्राइक रेट वाला जो इशू है वो सबसे बड़ा इशू है। रीजन उस स्ट्राइक रेट्स के साथ नहीं खेल पाई हैं क्योंकि ये वर्ल्ड की one of the top attacking batters में से एक हैं और उसके अलावा विकेट भी इनको मिला है। मस्ट हैव पिक रहेंगी। जीएल में एक आध टीम में वीसी वीसी के ऑप्शन में रख सकते हैं। हाइले मैथ्यूज शुरुआत तो बहुत अच्छा नहीं रहा, लेकिन लास्ट के तीन मैचों में बल्ले से रन बनाए बत्तीस, छियालीस, उनतालीस और उसके अलावा बॉलिंग भी चार ओवर लगभग पूरे ही करती हैं, तो ये कैप्टनसी की सबसे सेफ ऑप्शंस में से एक रहेंगी, मस्ट हैव पिक रहेंगी मैथ्यूज। फिर आती हैं जी वेयरहम, जो कि काफ़ी टैलेंटेड बॉलिंग ऑलराउंडर हैं और आजकल तो बल्ले से भी कमाल दिखाती हैं। पैंतीस का एवरेज रहा है, एक सौ पैंतीस के स्ट्राइक रेट से, बारह मुकाबलों में दस विकेट भी लिया है, लेकिन ये विकेट टेकर हैं, भले ही उतना ज़्यादा विकेट ना मिला हो। मस्ट हैव पिक रहेंगी, एक आध जीएल में कैप्टन कर लीजिएगा। जेस डफिन काफ़ी अच्छी बल्लेबाज है, लेकिन काफ़ी नीचे इनको भेजा जा रहा है, बहुत अच्छे पिक होंगे नहीं। कोर्टनी वेब शुरुआत अच्छा किया था, लेकिन उसके बाद से फॉर्म गड़बड़ हो गया, आराम से छोड़ सकते हैं। जोसी डूली ये भी कुछ खास पिक नहीं रहेंगी, कभी कभार ही रन बनाती हैं। सारा क्वाइटे विकेट टेकिंग नेचर की गेंदबाज हैं, ऑस्ट्रेलिया से गेंदबाजी कर चुकी हैं, चेंज सॉरी ऑस्ट्रेलिया से खेल चुकी हैं, चेंज ऑफ पेस अच्छा करती हैं और बढ़िया गेंदबाज हैं और रह रह के ये बल्ले से भी आपको बैकअप दे देती हैं। इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी आपके टीम में, जरूर कवर करिए। फिर आती हैं जॉर्जिया प्रेस्टविज, एवरेज गेंदबाज हैं, कभी कभार ही पूरे ओवर मिलते हैं और उतनी विकेट टेकर भी नहीं है, लेकिन अगेन अगर बारहवां प्लेयर अगर आप कोई रोटेशन में रखना चाहते हैं तो एमा डे बोरो और ये जॉर्जिया प्रेस्ट्रिज, ये दोनों ही ठीक ठाक पिक हो सकती हैं, आप चाहें तो इनको ट्राई कर सकते हैं खासकर जीएल में। आगे बढ़ते हैं, लीजिए बात कर लेते हैं मैचअप की। तो लीजिए ली थोड़ा सा कौर के अगेंस्ट स्ट्रगल करती हैं, मैथ्यूज इनको अच्छा खासा परेशान करती हैं, छः बार आउट कर चुकी हैं, वेयर हमने भी दो बार आउट किया है। इलियास विलानी की बात करें तो इनका रिकॉर्ड लगभग सबके अगेंस्ट अच्छा है। स्टेलनबर्ग ज़्यादा खेला नहीं है, वेयर हम ज़्यादा खेला नहीं है। कैरी की बात करें तो कैरी एक बार कौर के अगेंस्ट, एक बार मैथ्यूज के अगेंस्ट, एक बार प्रेस्टविच के अगेंस्ट आउट है। जोसेफन डोली की बात करें, कैरी ने दो बार आउट किया है, बाकी सबके अगेंस्ट एक एक बार कुछ के अगेंस्ट है। हरमनप्रीत कौर की बात करें, ग्राहम थोड़ा परेशान करती हैं, दो बार आउट कर चुके हैं, लेकिन स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छा दिखाई देगा। बाकी आ, कोई उतना ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। ब्यूमोंट की बात करें, मोली स्ट्रेनो ने इनको परेशान किया हुआ है। उसके अलावा दो बार इनको सबनिम इस्माइल ने भी आउट किया, लेकिन ओडीआई में काफ़ी अच्छा खेला है ब्यूमोंट ने इस्माइल को। कोर्टनी वेब को बात करें, कैरी ने इनको दो बार आउट किया है, बाकी कोई ध्यान देने वाला है नहीं Stats. डफिन की बैटिंग कमी आती है। हाइले मैथ्यूज की बात करें, हीथर ग्राहम इनके लिए परेशानी का सबब रहती है। और कौन रहता है, सबनिम इस्माइल। टोटल कितनी बार आउट किया सबनिम इस्माइल ने, नौ बार इनको आउट किया हुआ है। और मैथ्यूज थोड़ा मिडिल ऑर्डर में शिफ्ट हो गई हैं, तो ये उनके लिए अच्छी बात है। आ, लेकिन ऐसा हो सकता है एक ओवर सबनिम इस्माइल का मैथ्यूज के आते ही ज़रूर लाएगी टीम, तो वो वाला मैचअप देखने वाला होगा। लेकिन ये मिडिल ओवर में शिफ्ट हो गई हैं तो वहाँ पे प्रॉब्लम क्या होगी, मैथ्यूज ऐसे ओपन करती हैं तो सबने इस्माइल को मूवमेंट जब शुरुआती ओवर में मिलता है ना तो वो ज़्यादा खतरनाक रहती हैं। मिडिल ओवर में शायद मैथ्यूज अगर उनका एक ओवर डिफेंड कर दें तो बाकी सबको फिर भी अटैक कर सकती हैं, ये ध्यान दीजिएगा। जॉर्जिया वेयरहम की बात करें तो दो बार इनको आउट किया है कैरी ने, बाकी कोई ध्यान देने वाला उतना मैचअप नहीं है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप्स और पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब दोस्तों Dream11 टीम की बात कर लेते हैं तो आपको बेसिकली मतलब कॉमन टीम ही दिखाई देगी। स्मॉल लीग में सीवीसी पे मैटर रहेगा, वही तीन में रोटेशन रहेगा। कौन कौन, मैथ्यूज, कैरी और हीथर ग्राहम, इन तीन में सीवीसी का रोटेशन रहेगा। बेसिकली जीएल में हम देखेंगे कि क्या रोटेशन कर सकते हैं। विकेट कीपर में लीजली सबसे अच्छी ऑप्शन है। बैटिंग सेक्शन में कौर, विलानी, ये दोनों तो मस्ट हैव पिक रहेंगी। ब्यूमोंट का फॉर्म गड़बड़ है, लेकिन फिर भी स्मॉल लीग में आपको कवर करना चाहिए। जीएल में रोटेशन में आप इनको ड्रॉप करके रोटेट कर सकते हैं प्लेयर्स को, ये ध्यान दीजिएगा। और कोई उतना अच्छा ऑप्शन यहाँ पे रहेगा नहीं। आगे बढ़ते हैं ऑलराउंडर्स में, वहाँ पे मैथ्यूज, ग्राहम, वेयरहम, कैरी, तीन चारों ही मस्ट हैव पिक रहेंगे, चारों को कवर करना है। ब्रायनी स्मिथ को एक आध जीएल में रोटेशन में रख सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं, स्ट्रेनो, सबनिम इस्माइल, सारा क्वाइटे, तीनों ही अच्छी पिक होंगे। इसमें सबनिम इस्माइल का एक रिस्क है कि आ, मतलब टीमें इनको ज़्यादा सम्मान दे दे रही हैं तो उतना विकेट इनको नहीं मिल पाया। तो अगेन इनके जगह एक आध प्लेयर का रोटेशन कर सकते हैं। वो कौन कौन से रोटेशन वाले प्लेयर रहेंगे वो भी मैं बता देता हूँ। इस पिच पर देखिए थोड़ा टर्न देखने को मिला है, तो एक तो मैसी गिब्सन हो सकती हैं, दूसरी एमी स्मिथ, और तीसरा आप चाहें तो किसको रख सकते हैं रोटेशन में, ब्रायनी स्मिथ को। ये तीन ज़्यादा अच्छी ऑप्शन है। किसके किसके जगह, सबनिम इस्माइल और टी ब्यूमोंट, जिन्होंने उतना अच्छा फॉर्म नहीं दिखाया, तो इन दोनों के जगह रख सकते हैं। कुछ लोग रिस्क लेना चाहें तो ई डी ब्रो को रख सकते हैं, लेकिन बहुत अच्छा परफॉर्मेंस उतना नहीं रहा है, तो ये ध्यान दीजिएगा। मतलब आप यहाँ पे आराम से मैसी गिब्सन को खासकर मोस्टली वो इम्पैक्ट डाल सकती हैं, उनको सबनीम इस्माइल या तो ब्यूमोंट के जगह ट्राई कर सकते हैं, जीएल में ये रोटेशन कर सकते हैं। और दूसरा कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं, तो सेफ कैप्टनसी ऑप्शन में हीथर ग्राहम और मैथ्यूज है, ठीक है। लेकिन मैथ्यूज का एक स्ट्रगल है सबनीम इस्माइल का, तो जो वो मान के चल रहे हैं कि शायद आउट कर दें सबनीम इस्माइल उनको, तो वो लोग क्या करेंगे, हीथर ग्राहम और कैरी में रख सकते हैं सीवीसी। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आप सेम टीम कॉम्बिनेशन में ना कई कॉम्बिनेशन बनाइएगा, केवल सीवीसी का रोटेशन कर दीजिएगा। जैसे मैथ्यूज ग्राहम ये आ, मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन है, आप क्या कर सकते हैं, मैथ्यूज कैरी कर सकते हैं, फिर आ, ग्राहम के साथ ऐसे ही मैथ्यूज कैरी कर सकते हैं, फिर कैरी के साथ मैथ्यूज ग्राहम कर सकते हैं। थोड़ा सा रिस्क लेना चाहें तो वेयर हमको भी कैप्टनसी ऑप्शन में रख सकते हैं। तो सेम टीम कॉम्बिनेशन में सीवीसी का रोटेशन कीजिए, फिर ब्यूमोंट और शबनम इस्माइल किसी एक को ड्रॉप करके अगेन मैसी गिब्सन को रख के आप रोटेशन सीवीसी का कर सकते हैं। तो डिफरेंट जीएल कॉम्बिनेशन बनेंगे और सब सेफ रहेंगे, और हो सकता है आपको मिनी जीएल में तो अच्छा खासा रैंक ला दें इसी में से कोई। तो ये होता है कुछ ट्रिक जिसमें आप सिंपल एक प्लेयर का रोटेशन और सीवीसी से जीएल के अच्छे कॉम्बिनेशन बना सकते हैं जो most of the time winning zone में भी रहेंगे। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा खासा हेल्प करेगा विनिंग में। जिन्होंने भी वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दें, और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ऐसे ढेर सारे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दें। नीचे पिन कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उससे भी जुड़ जाइएगा। धन्यवाद।